नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल पर। दोस्तों आज हम आए हैं सोनवाई, जो कि इंदौर ज़िले में स्थित है। यहाँ पर एक युवा किस प्रकार से डेयरी फार्म संचालन करते हैं और कितनी बफेलो इन्होंने रखी है, आइए दोस्तों जानते हैं कि कितनी बफेलो है और कितना मिल्क का प्रोडक्शन हो रहा है। तो दोस्तों हम जब भी नया डेयरी फार्म खोलते हैं या फिर स्टार्ट करना चाहते हैं तो हमारे मन में बहुत सारे सवाल होते हैं। तो आइए जानते हैं कि कितना पुराना ये डेयरी फार्म है। आ, नमस्कार सर, क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम हेमंत पटेल है।
आ, कितना पुराना डेयरी फार्म है ये?
जी, वैसे तो ये डेयरी फार्म हमारे दादाजी के समय से चलता आ रहा है।
जी।
हमारे पिताजी भी मिल्क के धंधे में थे, बफेलो पशुपालन के व्यवसाय में थे, हमारे बड़े भाई साहब भी थे।
जी।
और फिर मैंने भी पढ़ाई के बाद सोचा कि किसी की गुलामी नौकरी करने से अच्छा है घर का व्यवसाय क्यों ना किया जाए।
हाँ हाँ। खुद का बिजनेस किया जाए जो खेती या किसानी से जुड़ा हुआ है।
जी जी। जी बिल्कुल।
तो ये बताएं कि आप कब से डेयरी फार्म में इन्वॉल्व हुए हैं?
लगभग मैं जब स्कूल में ही पढ़ाई करता था, एट्थ क्लास से मैंने अपने घर वालों के साथ में इस बिज़नेस में मैं इन्वॉल्व हो गया था।
अच्छा।
जी, और अभी मैं ग्रेजुएट हूँ, BA ग्रेजुएट हूँ मैं।
BA ग्रेजुएट हैं।
जी।
तो, तो आपने कोई नौकरी ना करते हुए ऐसा क्या सोचा है या क्या देखा डेयरी फार्म में कि हम डेयरी फार्म करें?
हालांकि जैसा कि हम जानते हैं कि जितने भी किसान के बच्चे हैं वो खेती बाड़ी से और घर के व्यवसाय से दूर भाग रहे हैं, लेकिन मैंने सोचा कि अपना पुश्तैनी धंधा करो, ना कि किसी की गुलामी, किसी की नौकरी।
जी बिल्कुल। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
यहाँ पर हम छोटे व्यवसाय से शुरू करेंगे, लेकिन आज मेरे पास खुद का इतना बड़ा व्यवसाय है कि मैं तीन चार लोगों की नौकरी के बराबर अकेला इनकम कमा लेता हूँ।
जी जी। आ, ये बताएं कि आप लगभग कितना अभी ये जो डेयरी फार्म देख पा रहे हैं जो पूरा पक्का बना है, इसको बनाए कितना समय हो गया है?
जी, इसको बनाए तो अभी लगभग मान के चलिए चार साल हो गए। उससे पहले हमारे पास पुराना डेयरी फार्म था जिसमें हमने चद्दर शेड लगाया था।
अच्छा, लगभग कितनी कॉस्ट आ गई इसको बनाने में?
जी। इसको बनाने में लगभग मान के चलिए दस से पंद्रह लाख के बीच में।
कितने कितने बाई कितने का है ये?
जिस ये सत्रह डेढ़ सौ का है।
अच्छा, कितने एनिमल आ जाते हैं आराम से इसमें?
इसमें करीब पच्चीस जानवर से ज़्यादा आ जाते हैं।
पच्चीस से ज़्यादा। एक जानवर एक एनिमल के बीच में कितना स्पेस है यहाँ पर?
इसमें पाँच से छः फीट का।
अच्छा,
हाँ, सात फीट तक भी है कुछ कुछ जगह पे।
वीडियो में जैसे हम देख पा रहे हैं कि आपने ऑटोमेटिक पानी का सिस्टम लगाया है, तो इसके क्या फ़ायदे हैं?
इसके फ़ायदे ये हैं कि इसमें मेन पावर बचता है, हमारा समय बचता है और जानवर को जब जब ज़रूरत लगती है वो अपने हिसाब से पानी पी लेता है और उससे दूध का प्रोडक्शन भी डबल हो जाता है।
हाँ जी। पानी पिला डबल हो जाता है।
जी।
अच्छा, आप जैसे हम देख पा रहे हैं कि बफेलो भैंस रखी है आपने, तो आप काऊ कभी गाय के क्यों नहीं गए आप गाय के फार्म में?
देखिए, ऐसा है कि जो गाय है वो बहुत सेंसिटिव जानवर है।
हाँ। बराबर है।
कभी कभार अगर मौसम अचानक से पलट जाए तो बहुत जल्दी बीमार हो जाती है।
हाँ। जी।
गायों में हम देखते हैं कि गायों का जो है दूध का उत्पादन क्षमता क्षमता ज़्यादा होती है तो उनके थनों में बीमारी हो जाती है, कभी बुखार।
ज़्यादा होती है। बिल्कुल, मैस्टाइटिस हो जाता है, थनैला हो जाता है, फीवर हो जाता है।
जी, ये ये बहुत सारी बीमारियां गायों में बहुत जल्दी लगती है।
अच्छा,
और कई बार तो ऐसा होता है कि ये बीमारियां ठीक भी नहीं होती तो हमें नुकसान होता है, फिर हमें गाय को बेचना पड़ता है और हालांकि गाय बिकती भी नहीं है।
बेचना पड़ता है। जी जी बराबर है, क्योंकि ख़राब गाय को कौन लेगा, अगर ठीक होती है तो कोई भी ले लेता है।
ये ये बात है, तो कोई भी ले लेगा।
अच्छा, ये बताएं कि अभी लगभग कितनी भैंसें दूध दे रही है?
मेरे पास अभी लगभग सोलह जानवर है, सो हाँ दूध में है जो।
जो दूध में है, और टोटल जानवर कितने हैं
मेरे पास टोटल जानवर पच्चीस है।
और जिसमें से सोलह प्रोडक्शन कर रहे हैं?
जी जी।
कितना दूध हो रहा है अभी एक दिन का,
अभी एक दिन का लगभग मान के चलिए तो 130-35 लीटर दोनों टाइम का मिलाकर।
दोनों टाइम का मिलाकर? क्या मतलब एक भैंस का क्या एवरेज आ गया?
एवरेज मान के चले तो एक भैंस जैसे समय पे है, कोई गाभिन भैंस भी है तो वो कम दूध देती है, लेकिन हाँ ड्राई पीरियड में, लेकिन जो अभी अभी जनी हुई है, अभी उनका डिलीवरी हुई है, वो अभी छः सात लीटर टाइम का देता है।
जी बराबर, ड्राई पीरियड में कम देती है। हाँ हाँ, छः सात लीटर का ही। क्या रेट में जाता है ये?
ये अभी हमको पचास रुपये लीटर में जा रहा है।
तो अगर लगभग हम बात करें पूरे महीने की एवरेज, कितने का बिल हो जाता है आपका?
बिल लगभग मान के चलिए डेढ़ लाख से ऊपर हो जाता है।
डेढ़ लाख से ऊपर।
जी।
और इसमें से खर्च, कॉस्ट, खली, हरा चारा, सूखा चारा, लेबर का खर्चा कितना हो जाता है?
सारा मिलाकर करीब पैंसठ सत्तर हज़ार रुपये।
पैंसठ सत्तर।
जी।
तो ये मान के चलिए कि डेढ़ लाख का अगर बिल होता है तो लगभग फिफ्टी परसेंट आप बचा लेते हैं,
हम्म। हाँ फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट हमारी सेविंग होती है इसमें।
सेविंग होती है।
जी।
तो ये बताएं कि अभी इस फार्म को चलाने में कितने लोग काम करते हैं, जैसे घर के लोग इन्वॉल्व हैं या फिर लेबर भी है आपके पास?
हाँ घर के भी हैं, लेबर भी हैं हमारे पास, दो लोग मेन।
कितने लोग काम करते हैं? दो लोग काम करते हैं।
हाँ मैं घर से और एक लेबर परमानेंट यहीं पर रहता है।
हाँ
जी।
अच्छा, ये बताएं कि अपने फार्म पर आप वैक्सीनेशन कब करवाया था आपने?
वैक्सीनेशन इससे दो महीने पहले, जैसे जब जब जो दो बार वैक्सीनेशन होता है एक साल में।
एक साल में कितनी बार कराते हैं आप? दो बार, हर छः महीने में।
जी बार।
अच्छा, और अभी जैसे लंपी जैसे वायरस आया था तो आपके फार्म पर आया था?
हाँ तो लंपी में मैंने वैक्सीनेशन करवा लिया था तो मेरी जो गाय है वो बच गई थी।
बच गई थी?
फिर भी उसके बाद भी मेरी एक गाय को लंपी हो गया था, लेकिन वैक्सीनेशन के कारण वो लंपी उस पर ज़्यादा असर नहीं कर पाया और वो ठीक हो गई।
नहीं। अच्छा, ये बताएं कि आप आपके फार्म पर डीवार्मिंग कितने दिन में करते हैं अपने पशुओं?
जी। डीवार्मिंग लगभग मान के चलिए तो मैं हर दो महीने में अपने जानवरों में डीवार्मिंग करता हूँ और मैं कोशिश करता हूँ कि नेचुरल डीवार्मिंग करूँ।
डी जी, बहुत बढ़िया।
हाँ, जैसे हालांकि मैं डीवार्मिंग के लिए सरसों का तेल देता हूँ, नीम की पत्तियाँ खिलाता हूँ और कभी-कभी घर का स्पेशल काढ़ा बनाता हूँ।
हाँ हाँ, स्पेशल क्या काढ़े में क्या होता है?
स्पेशल काढ़े में गुड़ होता है, अजवाइन होता है, सौंठ होती है, ऐसे आयुर्वेदिक चीज़ों करके मिलाकर मैं इनके लिए काढ़ा बनाता हूँ।
हाँ, ज़्यादा करते हैं।
जी।
अभी जैसे हम देख पा रहे हैं भैंसें जो आपके पास है, जहाँ आपने कहाँ से खरीदी हुई है ये?
ये मंडियों से ख़रीदते हैं।
मंडियों से।
जी।
लगभग सबसे कम रेट रेट वाली और ज़्यादा रेट वाली आपके पास कित मतलब कम से कम
हाँ, कम से कम हमारे पास पैंसठ हज़ार, नब्बे हज़ार।
और हाई ज़्यादा नब्बे हज़ार।
जी।
नब्बे हज़ार का क्या प्रोडक्शन है, मिल्क प्रोडक्शन?
वो करीब मान के चलिए साढ़े आठ नौ लीटर टाइम का मिल्क है उनके पास, चली जाती है।
चली जाती है। भैंसें कंसीव होती है समय पर, ज्ञापन होती है?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, उसके लिए मैं स्पेशल उनको ट्रीटमेंट देता हूँ, गुड़ खिलाता हूँ, सरसों का तेल वगैरह, टोटल डीवॉर्मिंग वगैरह, लीवर टॉनिक वगैरह सारे मतलब।
अच्छा, कंसीव कैसे, डॉक्टर से या फिर आपका बुल है?
नहीं नहीं नहीं, हाँ वैसे डॉक्टर से ही पूछ लेता हूँ हालांकि तो।
हाँ हाँ, तो कंसीव जैसे आप सीमन डलवाते हैं, बुल है आपके पास, पाड़ा है?
हाँ। नहीं नहीं, हमारे पास घर के ही बुल है, घर के ही बुल है हमारे पास, घर के दो बुल है, एक बड़ा बुल है और एक दूसरा बुल रेडी हो रहा है।
अच्छा, घर के बुल है। कितने बुल है आपके पास? जी दोस्तों, बहुत अच्छा है कि अगर आपके फार्म पर अगर आप एक एक दो बुल रखेंगे जिससे आपके समय पर जो एनिमल होते हैं वो कंसीव हो जाते हैं। कई बार हम डॉक्टर से गर्भाधान करवाते हैं जो कि वो सक्सेस नहीं हो पाता है, कभी-कभी रिपीट हो जाता है और हम मानते हैं कि उन्हें इन्फेक्शन हो गया। तो इसके लिए आप अपने फार्म पर एक बुल की व्यवस्था ज़रूर रखें।
हाँ सर, ये बताएं कि आगे आप इस डेयरी फार्म को कहाँ तक ले जाना चाहते हैं?
सर मैं जी, हालांकि मेरा टारगेट तो है मैं इस पश-, इस व्यवसाय को बढ़ाऊं और चाहता हूं कि खुद का ही इंदौर में एक व्यवसाय जैसे कुछ भी डेयरी वगैरह खोलूं।
पशु बढ़ाना चाहते हैं या इतना ही रखना चाहते हैं? जी। खुद, खुद मतलब खुद उत्पादन भी करें और सेलिंग भी करें।
हाँ, ता हाँ, ताकि सिटी वाले को जो भी है उनको जो केमिकल का जो मिल्क खा रहे हैं वो ना खाना पड़े।
हाँ हाँ हाँ, बराबर, मतलब नकली दूध जिसको कहें जो मार्केट में आ रहा है,
नकली दूध, जी बिल्कुल, जो कि नकली, उसके कारण, नकली दूध के कारण हम किसानों को भी इतना घाटा होता है जिसका जवाब नहीं। आज कितने सारे डेयरी के जो व्यवसाय है वो दिन ब दिन बंद होते जा रहे हैं इस नकली दूध के कारण।
इसका कारण है नकली दूध।
नकली दूध है क्योंकि वो सस्ता भी पड़ता है और लोग सोचते हैं कि सस्ता लें महंगा क्यों लें, इसी कारण किसान को उसकी मेहनत का पैसा।
अच्छा, महंगा, अपने स्वास्थ्य के साथ भी खिलवाड़ कहीं ना कहीं कर रहे हैं।
हाँ जी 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 जी।
अच्छा, ये बताएं कि डेयरी फार्म को चलाने में आपको ऐसे कुछ चेंजेस आ जाए, कुछ बदलाव आए जिससे आपको डेयरी फार्म चलाने में कुछ सहायता मिले और ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग हो, सरकार इसके लिए क्या करे और आपका क्या सुझाव रहेगा?
सबसे पहले हालांकि जैसे अगर महंगाई पर देखो तो जो पशुओं के लिए जो पशु आहार खली वगैरह आती हैं उसका रेट बहुत ज़्यादा हो गया है।
हाँ, जो फीड है
हाँ, अगर सरकार चाहे तो ये कम भी हो सकता है।
ज़्यादा हाई हो गया जी,
हाँ, और जैसे इनके लिए जो वैक्सीनेशन दवाई वगैरह सरकार फ्री करे, टोटल फ्री, कुछ भी इसके ऊपर चार्ज नहीं होना चाहिए।
किसानों के लिए बिल्कुल बराबर,
और जैसे मान के चलिए जितने भी महंगे इनके लिए इंजेक्शन आते हैं, दवाएं आती हैं, फीड आते हैं, सप्लीमेंट आते हैं, उनका रेट भी बहुत हाई है, बहुत ज़्यादा हाई है, मन माने दाम, तो उसमें थोड़ा गिरावट होनी चाहिए कम भाव में, दूध के रेट बढ़ने चाहिए जी।
बहुत हाई है, मन माने दाम लेते हैं। और दूध के रेट बढ़न, क्योंकि हमारा ओरिजिनल दूध है,
और सबसे पहली बात तो दूध के रेट बढ़ाने के लिए जितने भी नकली दूध है उसके लिए इनको सरकार को एक बहुत बड़ा एक्शन लेना पड़ेगा।
लेना पड़ेगा। बहुत बढ़िया। आ, सर ये बताएं कि अगर हमारे देश के युवा जैसे यूट्यूब पे देखकर, चैनलों पे देखकर, वीडियो देखकर डेयरी फार्म में आ जाते हैं, अपनी नौकरी छोड़ के लाखों रुपए लगा देते हैं, इन्वेस्ट कर देते हैं, उसके बाद वो फेल हो जाते हैं, तो उन लोगों के प्रति आपके क्या सुझाव रहेंगे कि भाई आप कितने पशुओं से शुरुआत करें और किन-किन बातों का ध्यान रखें ताकि आपका डेयरी फार्म सफल हो, या इस, इस व्यवसाय में आए या वो नहीं आए?
हम्म हम्म हम्म। देखिए, हालांकि सबसे पहले तो जो नए युवा है वो क्या सोचते हैं कि इस व्यवसाय में मेहनत कम है और पैसे ज़्यादा, ऐसा नहीं है।
जी,
और वो बिना कुछ भी कुछ सोचे समझे इस व्यवसाय में उतर।
समझे, आ जाते हैं।
देखिए सबसे पहले
जैसे आप करते आ रहे हैं तो आपको पता है कि कितना स्ट्रगल करना पड़ता है।
जी जी जी, ये हमारा पुश्तैनी व्यवसाय है, इसलिए इसके बारे में हमको बचपन से सारी नॉलेज है, माता पिता से, भैया से, डॉक्टरों से, यूट्यूब से भी मैंने बहुत सारी जानकारी ली है।
जी, नॉलेज है जी।
तो जो नए युवा अगर इसमें उतरना चाहे तो सबसे पहले गांव में जाकर ये तलाश करें, थोड़ी ट्रेनिंग लें, हाँ पहले स्टडी करें।
पहले स्टडी करें, ट्रेनिंग लें,
सबसे पहले किसी भी व्यवसाय में उतरने से पहले उसके बारे में पूरी जानकारी ले लें।
जानकारी ले लें,
ऐसे ही आपने बिना तैरते आपको आता नहीं और समुंदर में छलांग लगा दी तो डूबेंगे ही सही।
कूद गए और फिर बोलेंगे कि डेयरी फार्म लॉस का बिजनेस है, तो ऐसा नहीं है, हमें उसको सही साथ संचालन करना आना चाहिए।
ये बात सही है, सही है। अगर आपका मैनेजमेंट सही है, व्यवसाय आपका आप दिमाग से कर रहे हैं, व्यवस्थित किसी के देखे रेखे में नहीं कर रहे हैं, डॉक्टर से कंसल्ट ले रहे हैं, ज़्यादा करके आप आयुर्वेदिक तरीके से उपचार कर रहे हैं, घर पर ही उपचार कर रहे हैं, तो हाँ पैसे बचाने के प्रयास करेंगे तो ही डेयरी का व्यवसाय है सफल होगा।
जी, घरेलू उपाय कर रहे हैं। क्या एज है आपकी?
मेरी एज ट्वेंटी वन है।
देखा दोस्तों आपने 21 साल की उम्र में किस प्रकार से 25 से 30 भैंसों का पूरा डेयरी फार्म मैनेजमेंट करते आ रहे हैं और आपने देखा वीडियो में किस प्रकार से इन्हें अनुभव है और कितने अनुभव के साथ, कितने कॉन्फिडेंट के साथ में ये अपना व्यवसाय करते आ रहे हैं। हाँ सर, ये बताएं कि डेयरी फार्म चलाने के लिए किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, अपना डेयरी फार्म किस प्रकार से होना चाहिए और किन किन बातों का ध्यान रखें जिसके चलते हमारे पशुओं को नुकसान ना हो और हमें भी करने में आसानी हो।
देखिए, सबसे पहले तो अगर आप डेयरी फार्म शुरू करना चाहते हैं, अगर नया डेयरी फार्म, तो ऐसा नहीं कि शुरुआत करते से ही हम भैंसों को सारी सुविधा दे देंगे, भाई ये लगा लिया, वो लगा लिया, ये सुविधा कर ली, वो सुविधा कर ली।
जी, वो लगा लिया
देखिए, मेहनत लगती है हर व्यवसाय में, हार्ड वर्क होता है।
होता है,
अगर आप सोचते हैं कि घर बैठे बैठे सिर्फ भैंसे बांध ली, दूध निकाल लिया, नपा दिया, इससे कुछ नहीं होता है, आप बर्बाद हो जाएंगे। सबसे पहले मेहनत करना सीखिए, इसमें समय देना पड़ता है।
बराबर समय देना पड़ता है,
जी, ये बात भाई कम से कम खर्च में, जैसे हमारी, हमारे पास फाइनेंशियली हम ठीक है, ओके हैं, तो हमने पक्का डेयरी फार्म बनाया।
कम से कम खर्च में, ठीक है, हाँ हाँ, पक्का
उससे पहले हमारे पास भी चद्दर शेड ही था, तो आप भी शुरुआत करें कि चद्दर शेड से शुरुआत करें, डायरेक्ट हाँ कच्चे से शुरुआत करें,
कच्चा था, बराबर, कच्चे से शुरुआत करें और दूध की अर्निंग के साथ उसी पैसे को उसमें लगाते जाएं।
उसमें लगाते जाएं।
ऐसा नहीं कि कोई लाया पूंजी फाइनेंस करा लिया और पूरा लगा दिया।
ये बात सबसे पहली बात तो आप धंधे में पैसा लगाता सीखिए, ना कि धंधे से पैसा निकालना सीखिए, लगाना सीखिए।
लगाना सीखिए, निकालना, लगाना सीखिए, इन्वेस्टमेंट करना सीखिए।
जी, और शुरुआत अगर आप करना चाहते हैं तो मैं तो कहना चाहूँगा यार दो तीन भैंसों से ही शुरुआत करें।
कम पशुओं से तो कम होगा और अगर ज़्यादा पशु हैं तो ज़्यादा लॉस होगा।
अगर आपको लॉस भी होगा तो आप जी ये बात ज़्यादा लॉस होगा।
दोस्तों डेयरी फार्म चलाने के लिए हमें जो दो तीन कारण है प्रमुख जो बातें हैं बताता हूं कि सबसे पहले तो हमारे फार्म पर वैक्सीनेशन होना चाहिए, उसके बाद प्रत्येक पशु स्वच्छ होना चाहिए। जब पशु स्वच्छ होगा, साफ सुथरा होगा तो मिल्क का प्रोडक्शन बढ़ाएगा। हमारा डेयरी फार्म साफ होना चाहिए, दवाइयों का छिड़काव हम समय पर करें, डीवार्मिंग समय पर करें और अच्छे उन्नत ब्रीड, अच्छी नस्ल का चयन करें। उसके बाद फिर उन्हें अच्छी नस्ल का अच्छी उन्नत जो दाना होता है वो उन्हें खिलाएं। सर ये बताएं कि अभी आप इनको दाने में खली में क्या दे रहे हैं?
खली में मैं इनको कपासिया की खली खिलाता हूँ और साथ में जो अनाज है, खड़े अनाज है, जैसे कि गेहूं है, मक्का है, बाजरा है, इन सब रॉ मटेरियल, इन सबको मिक्स करके इनको भिगो के खिलाते हैं हम।
जी। हाँ हाँ हाँ, रॉ मटेरियल में भिगो के खिलाते हैं,
हाँ, ताकि वो नर्म हो जाए और पशु की पाचन शक्ति पर ज़्यादा असर ना पड़े और आसानी से पचा सके, डाइजेस्ट हो जाए।
असर नहीं, डाइजेस्ट हो जाए। और आप सूखे में क्या देते हैं?
सूखे में इनको हम जैसे भूसा देते हैं, गेहूं का भूसा है, चने का भूसा है, और एक टाइम इनको हरा हरा चारा चलता है।
हरे में क्या देते हैं आप?
हरे में अभी जैसे ठंड का मौसम है तो इनको बरसीम चलती है।
जी जी, कितना देते हैं एक पशु को आप बरसीम अभी?
जी, एक पशु को फुल फाल 25 से 30 किलो।
25 से 30 किलो।
हाँ जी, सूखे में भी यही एवरेज है।
और सूखे में?
हाँ, उसके साथ उसके साथ जैसे सूखे में जो हम जो फीड देते हैं, फीड के साथ बहुत सारे दूसरी चीज़ें जैसे मिनरल मिक्सचर हो गया, कैल्शियम हुआ, हाँ न्यूट्रिशन जितने भी है, गुड़ है, सरसों के तेल है, ये है, सभी चीज़ें समय समय पर, एक दिन छोड़ के।
अच्छा, एक टाइम ड्राई। हाँ हाँ, दूसरा मिनरल हुआ, कैल्शियम हुआ, सारे न्यूट्रिशन भी देना, ये सभी चीज़ें समय समय पे हमें रिक्वायर देना चाहिए।
हाँ
तो दोस्तों देखा आपने, अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर करें ताकि हमारे नए नए किसान भाइयों को जानकारी मिल सके और इस धंधे में आने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखें वो अच्छी तरह समझ लें। सर आप हमारे इस चैनल पर आए उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
जी।
मैं भी आपका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि आपने मेरी डेयरी को शूट किया और दूसरे किसानों भाइयों तक आप जानकारी पहुँचाने का जो कार्य कर रहे हैं उसकी मैं बहुत प्रोत्साहन करता हूँ।
जी thank you sir, उसके लिए हमारे चैनल और पूरी टीम की तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
जी जी, बहुत बहुत धन्यवाद।